टोटल कॉस्ट 55,000 किलोमेटर में चौक जाओगे वी डबलू की गाड़ियों में एक बार में जाती है वो चीजे चार हजार आठ सो या नो सो रुपे एक टायर का है क्या बात कर रहे हो यार हाँ बिल है मेरे पार अभी यार दिला देना है आपकी गाड़े ने तो इसको लेकर हम घर चले जाएगे अब क्या आगर आप लोग देख रहे हैं टाटा वालों तो यहाँ पर थोड़ा सा जस्टिफाई करोगी कि ऐसा क्यों अभी आप जो फ्रेम के अंदर दो टिगोर देख रहे हो एक हमारी वाली टिगोर है एक सचिन भाई की टिगोर है आज आप लोगों से सारा experience हम लोग share करेंगे ना सिर्फ टाटा टाटा की dealership का जो true experience है वो भी हम आप लोगों को बताएंगे कि किस हिसाब से जो हम लोगों को feel होती है टाटा की services और किस हिसाब से एक आम आदमी जो है उसको feel होती है तो सचिन भाई आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप अपनी टिगोर को लेकर का है हमारे साथ वैसे आपको बता दे कि दोनों के अंदर अंतर यह है कि यह जो है automatic variant है यह जो है manual variant है तो आप यह बताओ कि यह कब का variant है सचिन यह अप्रैल 2018 गया 2018 गया है इनको एक बहतरीन डील मिल गए थी कितने की मिली थी यह यह पाँच-बीस में पाँच-बीस के अंदर चोको मत यह नई गाड़ी इन्होंने नहीं ली थी लेकिन इन्होंने सेकेंड ली थी तो पाँच-बीस की automatic variant इनको मिल गया था जैड़क से जो है यह variant है कितनी चल चुकी अभी तक है यह अभी तक तो 25 यह चल चुकी है मुझे लग रहा कि साथ साथ मैं मेरा भी इंट्रिवी लेगा इस वीडियो में बिल्कुल बाइसाब दो टाटा के ओनेर हो तो जायज बनता है ना ठीक तो आप इस गाड़ी के ऊपर कैसे चलेगे बाइसाब पहली चीज तो इससे पहले मेरे पास अल्टो थी तो मैं चाहत हुआ है उसके फिर हमने सुचा कि क्यों ना वीडियो वीडियो भी देखी कि उन्होंने कहा कि अगर सब्सक्राइब में अच्छी मिल जाती है बिल्कुल तो सब्सक्राइब जाना चाहिए अगर साल पुरानी मिले तो एक साल में कुछ नहीं बिगड़ता गाड़ी क्या बि सब्सक्राइब तो हमने जब डील करी तो पांच-बीस में डील हो गी अरे क्या बात बहुत ही सस्ते में इनको मिल गी मतलब एक बार तो हम भी चोग गए थे इस गाड़ी को कि पांच-बीस के अंदर सिर्फ मतलब कि इतनी पुरानी गाड़ी सिर्फ पचीस जार चली हुई इन्होंने भी जिसमें से साथ-अठवजार चला दी है गाड़ी आठवजार आपनी चला दी है तो यह चीज़ हम ओलेक्स को प्रमोट नहीं करें अगर ओलेक्स के उपर आप गाड़ी देखने जाते हो तो सजग हो जाहिए चोकनने हो जाहिए वहां पे लूट का सोट जो ह है ना वो इसने चला दी है गाड़ी को तुम्हारी जो है वो कोस्ट कितनी आई है अभी तक किस सर्विस की सर्विस की कोस्ट 55,000 किलोमेटर तक अभी हाल फिलाल में एक सर्विस करवाई है टोटल कोस्ट 55,000 किलोमेटर में चौक जाओगे वी डबलू की गाड़ियों में ए लए एक साल पुरानी और इनकी कम भी चली आपकी कोस्ट कितनी आई अभी तक अभी तक 28 के असपास आ चुकी है तीन सर्विसिंग में अब क्या आगर आप लोग देख रहे हैं टाटा वालों तो यहां पर थोड़ा सा जस्टिफाई करोगी कि ऐसा क्यों इनका कई विशेस प जैसे कि आप लोगों से किस चीज का जो चार्जीज है वो जादा लिये जारे हैं एक तो वो हर सर्विस में ब्रेक लिनिंग करते हैं तो ओल्मॉस्ट चार अजार के असपास उसका बिल बन जाता है जार अजार आठाट सो या नो सो रपे एक टायर का अच्छ च्या बात कर रहे हो यार हां विल है मेरे पास है और उसके अलावा और चीजे हैं जो उनकी लेबर भी ज्यादा है लेबर भी मेरे को जादा लगी जैसे कि आपका देखा था वीडियो तो उसमें जो आपने लेबर करने बेलकुल सही बात है आपको सबसे बड़ी चीज यहां पर यह है कि आपको सर्वीस सेंटर बदलने की सकत जरुरत है और दूसरी जिए जहां पर यह है कि इनका जो बिल है एक जो टॉप आप वाली सर्वीस होती जिसका जो लेबर चार्ज है 700-700 के आसपास है वो बिल इनका जो है साथ हजार का बना रख है और ये बहुत सरमिंदगी वाली बात है समझ रहे हो ना मैं जहां पर कह रहा हूं कि 55,000 किलोमेटर में मेरा 12,000 का खर्चाया है टोटल इनका जो है ऑल्मोस्ट डबल है 25,000 के आसपास का यहां पर जो है प्रोडेक्ट आपको अच्छा है लेकिन बदनामी कहा हो रही है सर्विस सेंटर को ले कर गए तो ये चीज बहुत जरूरी है सुधारने वाली है कहां मतलब कि इन्होंने डबल गाड़ी चला दी आदे से भी कम का बिल है इनका पूरा अभी तक का और इनका 28,000 रुपए मतलब कि सर्विस के उपर दे चुके तो VW और Tata की गाड़ीों में कहां फरक रहा जाता सर्विस के अंदर आप ये बताओ खेर अब दूसरे टोपिक के उपर आते हैं ये चीज जो है वो एक अलग पार्ट है सर्विस का आप लोगों को सब को बता दिया जो कि हमारा एक फर्ज था तो वो चीज अब एक बात ब बताया था कि यहां से एक नोईस आ रहा है तो उन्होंने का ठीक है वो ठीक कर देंगे और उसके बाद वो आया भी नहीं हो ठीक भी कर दिया जरूरी है बाए साब आपको की सर्विस सेंटर चेंज कर दो पहले रेकमेंडेशन ये है और आप लोगों के लिए जरूरी सीखि समझ में आया आपको खेर अब भाई रवी ये बता कि तेरी गाड़ी कितने के मैलेज निकालती है मेरी गाड़ी जो है नॉर्मली 18-19 का मैलेज निकाली देती है 18-19 का निकाल देती है और आपकी गाड़ी कितना निकालती है से में हाईवे पे तो 18-19 निकालती है और सिटी म तो तहरा से 15 फिर भी रहती है अभी इन से बाची तो यह बता रहे थे कि टाइरों की बहुत ज्यादा नौई साथ ही और अभी आट टायर में देखे तो इनके कट भी लगे हुए और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह टायर जो है काम के निये सर्विस से जादा कोई स्वेTC. एक चीज जो है व्येह हैं अप लोग नहीं नहीं है को मैं कमपनी वालों के लिए बोल रहा हूं कि हम नॉर्मल कस्टमर के पास जाते हैं आम आदमी आपकी गाड़ी के बारे में क्या सोचता है क्या सुधार आपको करना चाहिए उस चीज से भी आप देख सकते हो ठीक है स्पेशली उनके लिए अगर कोई टाटा से देख रहा है तो या कोई भी कमपनी से आपको देख रहा तो हमारे दूसरे वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं वहां पर डारेक्टली हम लोग कस्टमर से जुड़ रहे हैं यहां पर समझ मैं अब मेन चीज क्या है कि यह है मैन कि लाल जो है वो रवीड सबसे पहले गाड़ी चलाएगा तो उसका जो है ओपिनियन देखते हैं यहां पर क्या होता है कैसी चलती है ओटमेटिक कैसी चलती थी मैन्वल तो यह इसको पष्टा होगा कि नहीं होगा ना ऐसा होता है जब सेकेंड इंड गाड़ी देखने जा ही है इसका उतना स्मूध नहीं जितना ग्रेंड आइटन नियोस में आपको मिलता है और आपको औरा में मिलता है बागी चलने में पावर पिकप अच्छी गाजी अभी हमने दोट जिर पहले आइट 20 चलाई थी उससे कहीं ज्यादा अच्छी है पहले मुझे पता नहीं था मत बाद तो जमीन आसबान का फरक्ता है प्रख्ट मोड लगाती तो अशालगता था कि हां अट्रपावर नाम की तो चीज इसमें तो बिल्कुल भी नहीं इसमें तो अट्रपावर सालगता तो तो चलता है तो एम्टी का तो कोई अंपारिजन नहीं पहली बात तो मैं आपर अब जैसा यह है मैंने फूल एक्सलेटर दबाया तो तीन हजार साड़े तीन हजार में चेंज कर दिया अब मैं स्पोर्स मोड में इसको चलाओंगा अब जाओंगा कि यह गाड़ी जो है पर्फॉर्मेंस के लिए बनी ही नहीं है ठीक है तो कॉंप्रोमाइज बस इतना है कि जैसे जाए चार हजार पे सिफ्ट कर रही है चाहिए आपका कोई साभी मोडो स्पोर्स मोड में तो साढ़े चार में कर रही है वैसे साढ़े तीन के आसपास कर रही है तो उसको हम 6,000 तक ही सकते हैं मैं खींचता हूं उसको जनजली 6,000 जब तक जो सुई है वो लाल नहीं हो जाती यह चीज इसमें मिर को देखने को नहीं मिल रही है जब कि अगर देखा जाए सेटी में आप चलाते हैं तो ऐसे तुम कभी जिंदिये में नहीं चलाओगा कि आपको परिशानी नहीं होगी जाए रटा दिये उसमें से सिंपल बात है यह है अब मैं इसको सिटी मोड में और चला लेता हूं ज्यादा शान्त हो जाती है विजरी वो चीज माइलेज का प्रेशर आ जाता है इस तो ऑटमेटिक है सारी चीजे बढ़िया है लेकिन आपका सिटी ड्राइव जो है वो बैस्ट गाड़ी है मतलब की बैस्ट तो कैर क्या को हूँँगा लेकिन बढ़िया गाड़ी है सिटी ड्राइव के आप बिल्कु ले सकते अंदर आपको परेशानी नहीं होगे जाम बरे इलाकों के अंदर जा चला सकता है जिस पहन पर रेस पर तो में रिली सो बैस्ट ही थी और सिडान मिले गई तुने में तो अरा सब की किसमत ऐसी नहीं होती भाई घ्रफक्ता बीध माध है और चार्ट बीशी लीटर का बूट सपेस है एक्चली वह हमें सबसे पहले तो मैंने यह देखा तो तो सारी जो केमेंट इसी में फुल्फिल हो रही जी उस प्रैस्ट एग में तो सेवी फिलिंग आरे जैसे रवी वाली गाड़ी जो है वही चला रहा हूं मैं पिलकुल उसने जैसे की सीट कवर लगवा लिये हैं यहाँ पर कुछ चड़वा लिया है जाथ से इसके लाएँ कोई अलग से चीज जो है फिल नहीं हो रही बस यहाँ पर मैं सेकंड गेर तो यह था एक experience हमारा चलाने का साथ की साथ हमारा main मकसद यह था आप लोगों को कि आम आदमी क्या परेशानियां फेस करता है अगर जो है वो फैटा की service से related मैं हर एक की बात नहीं कर रहा है हर एक service station की बात नहीं कर रहा लेकिन बहुत सारे service stations के उपर ऐसा हो रहा है generally आप से request है अगर आप लोग देख रहे हो तो इस चीज को जरूर सुधा रही है ठीक है तो यह चीज है well thank you so much भाई आप आए और अपना जो experience है हम लोगे साथ शेर किया बहुत बढ़िया प्राइस के अंदर आपको गाड़ी मिल गई और आप लोगों से भी ऐसा ही है कि अगर आपको इस टाइब की गाड़ी कम प्राइस में मिलती है तो उठा लो भाई कोई दिक्कत नहीं है ठीक है इनको बोल दिया है कि अपना service station change करो इनको भी service cost जो है वो आगे से कम मिलेगी अभी की काफी जादा है ठीक है तो मिलते हैं ऐसे किसी next informative video के अंदर और ना सिर्फ आप लोगों के लिए informative रहा होगा साथ की साथ companies के लिए भी रहा होगा हमारे video के तो मिलते हैं next video के अ साथ कि अगर four wheeler चलाते हैं तो seatbelt जरूर डाला करिए दोस्त अगर two wheeler चलाते तो helmet जरूर पहना कीजिए ठीक है जय हिन जय भारत दारत मत लगी जय और आप भी अपनी गाड़ी का ownership experience share करना चाहते हैं यह email idea आपको दिख रहे होगी आप वहाँ में mail कर लीजिए और हम आप को जल से जल कॉंटेक्ट करने की कोसिस करेंगे